World Alzheimer day special में आप सभी का स्वागत है आपके अपने pmc Hindi चैनल पर और मैं हूं आपके साथ अंशिका। आज बात करने जा रहे हैं अल्जाइमर के बारे में। अल्जाइमर एक ऐसी डिसीज है जो बढ़ती उम्र के साथ लोगों में पाई जाती है। इसमें लोग चीज़ें भूलने लगते हैं, बातें भूलने लगते हैं। लेकिन ये अल्जाइमर आखिर में होता क्या है और ये किन कारणों से बनता है और किन लोगों को हो सकता है, इस सभी बातों पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं DrSRanjan, उनका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है pmc Hindi चैनल पर। सर, आज हम बात करने जा रहे हैं वर्ल्ड अल्जाइमर डे है आज, तो सबसे पहले तो मैं आपसे एक मैसेज चाहूंगी हमारे दर्शकों के लिए कि वर्ल्ड अल्जाइमर डे को हम किस तरह से समझते हैं और इसको क्यों, अ, इसी दिन रखा गया।
देखिए, अल्जाइमर डे अल्जाइमर डिजीज को के बारे में अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए है। अगर अवेयरनेस है तो हम इसको अर्ली लेवल पे कंट्रोल कर सकते हैं। अल्जाइमर के रिगार्डिंग अवेयरनेस की ज़्यादा ज़रूरत इसलिए है कि अल्जाइमर का इलाज उपलब्ध नहीं है। जो भी मेडिसिन ट्राई की जाती हैं वो बस इसलिए ट्राई की जाती हैं कि ये बहुत लोगों में ये बहुत जल्दी फैलता है, बहुत जल्दी डिक्लाइन होता है, जो मेमोरी है और कॉग्निटिव फंक्शंस हैं। तो अब अगर ये फैल गया है, ये बीमारी बड़ी हो गई है, तो अब कुछ नहीं कर सकते। तो अभी तक जितना समझ में आया है कि हम इसके सीवियरिटी को बढ़ने से रोक सकते हैं।
तो उसी के लिए अल्जाइमर डे का, अ, इस दिन को इतना स्पेशल बनाया गया है जिससे कि अवेयरनेस बढ़ाई जा सके।
बिना अवेयरनेस के भाव में अगर हम अपने चीज़ों को बस यूं ही खींचते रहें, और हेल्थ के मामले में अनफॉर्चुनेटली बहुत लोग ऐसा ही करते हैं, हेल्थ बहुत लोगों की प्रायोरिटी नहीं है। जब तक नाक से पानी ऊपर नहीं जाता है, मतलब जब तक हमारा मेन काम धंधा जब तक वो डिस्टर्ब नहीं होने लगता है, तब तक हम चीज़ों को पोस्टपोन करते हैं। हाँ ठीक है, जाएंगे, करेंगे। नॉलेज अवेयरनेस ज़्यादा हो, इसलिए ये अल्जाइमर डे। और यहाँ पे जो हम आज अपने इस प्लेटफॉर्म पे हम स्पिरिचुअल हेल्थ की बात करते हैं, स्पिरिचुअल स्पिरिचुअल मेथड के द्वारा हेल्थ का लिए जो अप्रोच है, अल्जाइमर में एक ज़रूरी बात इसलिए भी है क्योंकि अल्जाइमर का मेडिकल क्योर नहीं है। मेडिकल सिस्टम में, मेन स्ट्रीम मेडिकल सिस्टम में अल्जाइमर को को इनक्योरेबल डिजीज मानते हैं, इसका हम कुछ कर नहीं सकते, अब हो गया तो हो गया।
लेकिन यहाँ पर जहाँ स्पिरिचुअल अप्रोच में जहाँ पे हम लाइफस्टाइल पे बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं, मेन स्ट्रीम मेडिसिन में भी लाइफस्टाइल मेडिसिन के रूप में ये ब्रांच उभर रहा है। जितना हम लाइफस्टाइल को समझते हैं और डिफरेंट फैक्टर्स, कॉजेटिव फैक्टर्स, किन किन कारणों से अल्जाइमर जल्दी होता है, जो होने का जो मेन कारण है वो तो एज फैक्टर है, एजिंग हो रही है। अब इस एजिंग के रिगार्डिंग भी इंटरेस्टिंग बात है, हम जितना लाइफस्टाइल मेडिसिन को और स्पिरिचुअलिटी को समझते हैं, हम एजिंग को स्लो कर सकते हैं, एजिंग को रिवर्स कर सकते हैं। मेडिकल में ऐसा ख्याल नहीं है। एजिंग को हम डिफाइन करते हैं टीलोमेयर से। क्रोमोसोम के एंड पे टीलोमेयर होता है और वो टीलोमेयर हर एक डिवीजन के बाद थोड़ा सा छोटा होता जाता है। 20 साल की उम्र तक 20% टीलोमेयर छोटा हो जाता है। 50 साल की उम्र तक 50% टीलोमेयर जो क्रोमोसोम के एंड में प्रोटेक्टिव पार्ट है, जैसे शूज़ में लास्ट में शू लेस होता है, वैसे क्रोमोसोम के लास्ट में ये टीलोमेयर होता है, तो उसको प्रोटेक्ट करता है, उसको डैमेज नहीं होने देता मेन जो डीएनए का स्ट्रैंड है उसको। तो वो छोटा हो गया तो उसके डैमेज होने की संभावना बढ़ जाती है। तो टीलोमेयर अधिक छोटा हो गया है तो सेल अब इरोड होगा, वो उसकी लाइफ ख़त्म हो जाएगी। तो ये एजिंग को बहुत नहीं समझा गया है, समझने की ज़रूरत है। एजिंग को हम स्लो डाउन करेंगे तो हम अल्जाइमर पे भी बेहतर रिजल्ट पा सकते हैं। तो ये जानकारी होने की ज़रूरत है और इसके लिए अल्जाइमर डे है और इसी के लिए हमारा ये शो है।
जी सर, तो सबसे पहले आपसे समझूंगी कि अल्जाइमर क्या होता है, क्योंकि आमतौर पर हम समझ सकते हैं भूलने की बीमारी, लेकिन भूलना इस बीमारी में किस हद तक लोग भूलते हैं, क्या कुछ भूलते हैं, उसकी शुरुआत कहाँ से होती है, सब समझूंगी, लेकिन पहले आपसे समझूंगी कि अल्जाइमर क्या होता है।
देखिए, अल्जाइमर एक तरह का डिमेंशिया है। डिमेंशिया के और भी कई सारे टाइप्स होते हैं। पार्किंसन में भी डिमेंशिया हो सकता है, वैस्कुलर डिमेंशिया होता है, लेकिन 60 टू 80% डिमेंशिया जो होते हैं वो अल्जाइमर की वजह से ही होते हैं। तो भूलने की जो कंडीशन है, अब अल्जाइमर वाला जो भूलने का है उसको हम हील नहीं कर सकते, क्योर नहीं कर सकते, यह बात तो बिल्कुल तय है। बाकी जो डिमेंशिया है उसमें अलग-अलग कंडीशन में अलग-अलग रिजल्ट है। चूँकि अल्जाइमर पे हमारा कंसर्न है तो हम अल्जाइमर को समझें। अब अल्जाइमर कौन सा डिमेंशिया अल्जाइमर वाला है, तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें ब्रेन को समझना पड़ेगा। देखिए, हमारे ब्रेन के ना चार पार्ट होते हैं। आगे जो है फ्रंटल लोब है, पैराइटल लोब है, टेम्पोरल लोब है और पीछे ऑसिपिटल लोब है। तो जो फ्रंटल लोब है हमारे ह्यूमन के लिए सबसे जो यूनिकनेस है वो फ्रंटल लोब का ही है। फ्रंटल लोब और उसके आगे भी प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स। खैर ये तो इंसान में जो सबसे यूनिक है।
हमारे टेम्पोरल लोब में मेमोरीज से रिलेटेड जो फंक्शंस होते हैं वो होते हैं, खासकर लिम्बिक सिस्टम। तो ये लिम्बिक सिस्टम में और इस लिम्बिक सिस्टम में भी स्पेसिफिक हिप्पोकैम्पस जो मेमोरी के लिए और चीज़ों को जोड़ने के लिए, सिर्फ मेमोरी नहीं, कोई, कोई चीज़ को हम पहचान रहे हैं तो सिर्फ पहचाना नहीं, इसका उपयोग क्या है, है ना, रीजनिंग। तो हिप्पोकैम्पस जो हमारे टेम्पोरल लोब के अंदर आता है उसमें ये पाया गया है अभी तक, वैसे मेडिकल साइंस हमेशा ये बात कहता है कि हम इसके आगे भी और जानना चाहते हैं कि क्या क्यों हो रहा है। एमाइलॉइड प्लेक एक तरह का मॉलिक्यूल है, केमिकल है, जो हमारे हिप्पोकैम्पस में और लिम्बिक सिस्टम में जमा हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो न्यूरॉन का आपस में कनेक्शन है, जिसको सिनैप्टिक कनेक्शन कहते हैं, वो प्रॉपर काम नहीं कर पाता। एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक बात नहीं पहुंच पाती। हमारे ब्रेन में अब 100 बिलियन न्यूरॉन तक होते हैं, 100 बिलियन, बहुत न्यूरॉन है। हमारा ब्रेन जो है बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है, इसीलिए मेडिकल साइंस अभी तक ब्रेन को पूरी तरह से नहीं समझ पाया है। बहुत कुछ हमने समझ लिया है और समझने का प्रयास जारी है। Research is a unending process. अब इस 100 बिलियन न्यूरॉन्स में एक न्यूरॉन भी 7000 कनेक्शन बना सकता है। तो समझिए कनेक्शन कितना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। अब जो हम मेमोरी बोलते हैं, यादें, सेलुलर लेवल पे एक न्यूरॉन का दूसरे न्यूरॉन से जो कनेक्शन है, उस कनेक्शन से यादें बनती हैं। न्यूरॉन से न्यूरॉन का साइनेप्टिक कनेक्शन। अब ये साइनेप्टिक कनेक्शन अगर डिस्टर्ब हो तो मेमोरी डिस्टर्ब हो जाएगी। तो ये साइनेप्टिक कनेक्शन डिस्टर्ब होने में एमाइलॉइड का जमाव वो एक कारण समझाया जा रहा है कि इसकी वजह से एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक कनेक्शन नहीं बन पाते। तो अब मेडिकल साइंस में भी बहुत सारी खोजें होती रहती हैं। तो पहले ऐसा मानते थे कि हमारे ब्रेन में जो न्यूरॉन है वो बहुत फिक्स्ड वे में होते हैं, लेकिन अब न्यूरोप्लास्टिसिटी का कंसेप्ट आ रहा है कि ब्रेन न्यूरॉन और न्यूरॉन का कनेक्शन बढ़ सकता है, न्यूरॉन रीजनरेट भी होते हैं। वैसे हमारे ब्रेन के न्यूरॉन में रीजनरेशन कैपेसिटी, हमारी बॉडी में सबसे ज़्यादा रीजनरेशन कैपेसिटी हमारे लीवर में होती है, ब्रेन में उतनी नहीं होती। लेकिन ब्रेन भी आपके मतलब जो न्यूरॉन है वो अपना रिपेयर करते हैं अपने डैमेज को, रीजनरेशन होता है। तो ये जो ब्रेन में हमारे सिनेप्सिस का कनेक्शन है ये जितना स्ट्रांग रहेगा उतनी अच्छी हमारी मेमोरी होगी। तो सेलुलर लेवल पर, केमिकल लेवल पे ये मैकेनिज्म पाया गया है।
लेकिन इस मैकेनिज्म को पहचानने में हम ट्रीटमेंट नहीं कर पा रहे हैं। जो भी मेडिसिन डेवलप करने की कोशिश की जा रही है उसमें से बहुत अच्छे रिजल्ट्स नहीं है। इस एमाइलॉइड प्लेक को कैसे हटाया जाए। लेकिन जब हम लाइफ स्टाइल मेडिसिन में आते हैं तो इसमें काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स हैं। हमें समझने की ज़रूरत है, जिस मैकेनिज्म को समझते हुए अगर हमें सॉल्यूशन नहीं मिला तो हम दूसरे तरीके से भी ढूंढें।
बिल्कुल।
अगर किसी एक काम को करने से अगर हम जवाब तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, ट्रीटमेंट नहीं हो पा रहा है, तो और ढंग से भी हम समझने की शुरुआत करें।
क्योंकि सर जनरल लाइफ में भी अगर कोई काम हमारा नहीं बन रहा होता है तो हम वहाँ पर भी सोचते हैं कि इसको किस तरह से कर पाए, कि ये चीज़ हो पाए। तो ये तो ऐसी डिसीज़ है जहाँ पर डॉक्टर्स ने मेडिकल साइंस में हमें बोल दिया कि ये क्योर नहीं हो सकती, तो डेफिनेटली हमें और भी चीज़ों को एक्सप्लोर करना चाहिए जिससे कि ये क्योर हो सके। तो सर अब आपसे मैं समझना चाहूँगी कि क्या लक्षण क्या होते हैं अल्जाइमर के, और जैसे कि चालीस या पचास साल के वर्ष से ये होना शुरू होता है और लगभग लगभग साठ पैंसठ साल के व्यक्तियों में ज़्यादा पाया जाता है। तो मैं आपसे समझूंगी इसके क्या कारण होते हैं कि इतनी ज़्यादा, मतलब एक एज के बाद ही क्यों होता है?
ये कारण तो एजिंग है, है ना। सेलुलर लेवल पे एजिंग टीलोमेयर का छोटा होना है, ब्रेन में एजिंग है एमिलॉयड प्लेक का जमा होना है। एमिलॉयड प्लेक के अलावा जो दूसरा रीजन समझ में आ, आ रहा है ब्रेन में, इंसुलिन रेसिस्टेंस। इंसुलिन का काम क्या होता है, जो सेल्स ग्लूकोज लेता है, हमारी बॉडी में जो एनर्जी यूज होती है वो ग्लूकोज के माध्यम से सबसे ज़्यादा होती है, कार्बोहाइड्रेट की, प्रोटीन से भी होती है वैसे। तो ग्लूकोज को अपटेक जो है, मतलब सेल ग्लूकोज ब्लड के माध्यम से पहुंचा ग्लूकोज, उसको वो एब्जॉर्ब करेगा, वो इंसुलिन होगा तो करेगा। तो इंसुलिन का रेसिस्टेंस एक डेवलप हो रहा है कि इंसुलिन अपना काम ठीक से नहीं कर पा रहा है।
तो सर जैसा कि आपने बताया कि इंसुलिन का आपने जिक्र किया कि जब इंसुलिन अच्छे से काम नहीं कर पाता है, अपना काम ठीक से नहीं कर पाता है, तब ये प्रॉब्लम ज़्यादा होने लगती है। तो क्या डायबिटीज़ के पेशेंट्स में ये समस्या ज़्यादा होती है?
यस, डायबिटिक्स को अल्जाइमर होने की चांसेस ज़्यादा है। सिक्सटी परसेंट चांस बढ़ जाते हैं अगर डायबिटीज है अगर आपको पहले से, तो अल्जाइमर होने के सिक्सटी परसेंट चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए डायबिटीज़ के मामले में ये ये अल्जाइमर ज़्यादा रिस्की है। तो ये नॉलेज अगर हमारे पास आ गई तो अब हम कैसे इसमें बदलाव करें, है ना। ये इंसुलिन रेसिस्टेंस जो आ रहा है, मतलब इंसुलिन है लेकिन काम नहीं कर पा रहा है, ऐसा क्या हुआ? तो इसके मैकेनिज्म को ढूंढते ढूंढते हमें बात समझ में आई है कि इन्फ्लामेशन, बॉडी, हमारी बॉडी में कहीं भी इन्फ्लामेशन हो तो इंसुलिन अपनी सेंसिटिविटी को खो देता है। इंसुलिन रहता है लेकिन उतना अच्छा काम नहीं कर पाता है, और ये इन्फ्लामेशन अल्टीमेटली आता है स्ट्रेस की वजह से। सेल के लेवल पे इन्फ्लामेशन है और माइंड के लेवल पे स्ट्रेस है। तो अगर हम स्ट्रेस को कम कर सकें, और स्ट्रेस कम होने से इन्फ्लामेशन कम होने लग जाएगा, और हमें अपनी बॉडी में इन्फ्लामेशन चेक भी करते रहना चाहिए। बॉडी में कोई भी इन्फेक्शन हो, कोई भी इन्फ्लामेशन हो, इसको हमें as early as possible heal करना चाहिए। जैसे कई बार होता है कोई इन्फेक्शन हो जाते हैं और हम उसको कैरी करते रहते हैं, ठीक है करा लेंगे इलाज, देख लेंगे और ठीक है अभी। हाँ, इन्फेक्शन के मामले में, इन्फ्लामेशन के मामले में लापरवाही नहीं करनी चाहिए। ये इन्फ्लामेशन ही इंसुलिन रेसिस्टेंस बढ़ा देता है, और इंसुलिन रेसिस्टेंस के साथ साथ एमाइलॉइड प्लेक का जो डिपोजिशन है, जिसके कारण से न्यूरॉन आपस में कनेक्शन नहीं बना पा रहे, साइनेप्टिक कनेक्शन डिस्टर्ब हो रहा है, कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा है, तो मेमोरी डिस्टर्ब होने लग जाती है।
सर, तो कैसे समझे कि इन्फ्लेमेशन हो रहा है या फिर ये जो न्यूरॉन्स हैं वो आपस में कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, इसके लक्षण क्या मिलेंगे?
देखिए, इन्फ्लामेशन के अंदर जो भी ऐसी बीमारियां हैं जिसमें लास्ट में आइटिस आता है, जैसे कि अगर हमारे दांतों का इन्फेक्शन है, है ना, मास्टाइटिस, ओडोडोंटाइटिस, या फिर कोलोन में है कोलाइटिस, साइनोसाइटिस, जो भी ऐसे आइटिस वाले डिजीज हैं, ये सभी इन्फ्लामेशन वाले रोग हैं। तो हमें इन्फ्लामेशन वाले रोगों को चेक करना है, कंट्रोल करना है, तो हम अल्जाइमर को कंट्रोल कर लेंगे। यह बात यहाँ तक हमारा मेडिकल रिसर्च पहुँच गया है।
तो अगर हमारे को इस तरह की कोई प्रॉब्लम होती है जिसमें जिस डिसीज़ के लास्ट में आईटीएस आता है, तो फिर वहाँ पर हमको थोड़ा सा सचेत होने की ज़रूरत है,
एज अर्ली एज पॉसिबल उसको ठीक करने की जरूरत है, नहीं तो फिर इसके लॉन्ग टर्म गड़बड़ियाँ ज़्यादा डेंजर करने वाली हैं,
जैसे कि अल्जाइमर।
यस।
सर, तो मैं आपसे समझना चाहूँगी जो ये जो अल्जाइमर की प्रॉब्लम है, क्या इसका कोई टेस्ट होता है कि मतलब पता कैसे चलेगा? जैसे कि अभी आपने बताया कि हमको कोई डिसीज़ होती है जिनके लास्ट में आईटीएस होता है, अगर ऐसी कोई डिसीज़ नहीं है या फिर हम डायग्नोस ही नहीं कर पाए हैं उसको, हम इतने ज़्यादा उसको लेके एक्टिव नहीं है तो हमें पता चल पाए, तो क्या कोई और भी इसका टेस्ट होता है जो हम डॉक्टर के पास जाएँ, वो बताएं कि आपको ये प्रॉब्लम हो रही है और इसका कोई टेस्ट हो जिससे कि क्लैरिटी ज़्यादा मिल सके?
देखिए, कॉग्निटिव असेसमेंट टेस्ट तो साइकोलॉजिस्ट के पास आ, आ चुका है, लेकिन चूंकि अवेयरनेस नहीं है तो हम इसके पीछे नहीं जा रहे हैं, है ना। अल्जाइमर का स्पेसिफिक टेस्ट नहीं है। टेस्ट इस बात का है कि पर्सन की मेमोरी कैसी है, पर्सन स्ट्रेस में कितना है। अगर मेमोरी अच्छी है, स्ट्रेस हावी नहीं हो रहा है, तो फिर अल्जाइमर डेवलप होने की संभावना नहीं है या बहुत कम है, है ना।
अल्जाइमर होने के अलावा भी उसका प्रोग्रेशन, क्योंकि बहुत बार अल्जाइमर जो है बहुत तेज़ी से फैलता है। अल्जाइमर के मामले में ना एक गड़बड़ बात यह भी है कि अल्जाइमर ऐसे सभी में ऐसा नहीं होता, लेकिन बहुत लोगों में एक बार अल्जाइमर हो जाए तो ये बहुत तेज़ी से फैलता है। मतलब जो मेमोरी है, जो समझने की क्षमता है, जो जो अल्जाइमर के लक्षण है, वो बहुत जल्दी लाइफ पेशेंट की डिटोरिएट होती है। इसलिए प्रिकॉशन ही यहाँ पर, प्रिवेंशन ही यहाँ पर इलाज है। प्रिकॉशन लेकर ही हम यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं।
सर, तो आपसे समझना चाहूँगी अल्जाइमर के लक्षण क्या कुछ होते हैं जिससे कि हम आइडेंटिफाई कर सकें कि हमको अल्जाइमर है या फिर हमारे किसी सदस्य को है फैमिली में।
देखिए, अल्जाइमर जो है एक भूलने की बीमारी है। तो चीज़ों को भूल जाना, जैसे सिंपल है कि चश्मा, मेरा चश्मा कहाँ है, है नहीं? तो बहुत लोग चश्मे का यूज करते हैं। ऐसा कोई भी चीज़ जो हमारे रोज़मर्रा की यूज की चीज़ें हैं, ये मैंने कहाँ रख दिया। या ऐसा भी आता है कि भोजन कर लेने के बाद ऐसे याद ही नहीं है कि मैंने भोजन कर लिया है, है ना? तो जब ऐसा भूलने, कोई व्यक्ति भूलने लगे तो अल्जाइमर के लक्षण के हमें शक होना चाहिए। या फिर पुरानी चीज़ों को जिसको भी भूलने लगे, किसी व्यक्ति को भूलने लगे, नए व्यक्ति को पहचान नहीं पाए, समझने की क्षमता कम भी होती है। भूलने के अलावा समझने की क्षमता में भी कमी आ जाती है। पर्सन जो है अपने आप को थोड़ा अलग थलग भी रखने लगता है, वो ज़्यादा सोशल नहीं रह जाता। कोई पर्सन पहले सोशल है और फिर अब वो सोशल नहीं रहे, तो यह भी एक सिग्नल है कि ये अल्जाइमर की तरफ इशारा कर सकता है। परफॉर्मेंस जो भी एक रोज़मर्रा की ज़िंदगी में परफॉर्मेंस की है, बातचीत करना, डिसीजन लेना, डिसीजन लेने में आनाकानी करना, उससे बचना, उससे दूर भागना, तो यह सब अल्जाइमर के लक्षण हो सकते हैं। अल्जाइमर के लक्षण मिले तब केयर करने की ज़रूरत ज़्यादा है, और पहले भी अगर हम सजग रहें तो हम इसके होने को रोक सकते हैं।
सर, क्या अल्जाइमर एक जेनेटिक डिसीज़ है क्या?
देखिए, अल्जाइमर जो है इसका कनेक्शन हेरिडिटी से थोड़ा सा तो माना पाया गया है। एपोलाइपोप्रोटीन ई फोर होता है और भी कुछ जीन होते हैं जो अगर मिल जाएं तो संभावना है कि अल्जाइमर होने की संभावना ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पे एक बात यह भी है कि जेनेटिक्स के अलावा हमारे पास एक साइंस है एपिजेनेटिक्स का, यानी कि इन्वायरमेंटल फैक्टर्स से हम जीन के एक्सप्रेशन को कितना प्रभावित कर सकते हैं। तो जेनेटिक्स ही एकमात्र फैक्टर नहीं है, बिना जेनेटिक्स के भी, बिना हेरिडिटी कंडीशन के भी अल्जाइमर हो सकता है। लेकिन अल्जाइमर अगर परिवार में किसी को है तो संभावना बढ़ जाती है। नॉर्मल परसेंट पॉपुलेशन में 9 से 10 परसेंट लोगों को अल्जाइमर होने की संभावना है। नौ व्यक्ति में दस व्यक्ति में एक, एक व्यक्ति को अल्जाइमर हो सकता है। लेकिन अगर पेरेंट्स में है, अगर परिवार में है, तो संभावना फिर ट्वेंटी परसेंट से फिफ्टी परसेंट हो जाती है। अगर परिवार माता पिता को किसी को अल्जाइमर हो चुका है तो बच्चे में भी संभावना है कि बीस परसेंट चालीस परसेंट की अल्जाइमर आ सकता है। तो कनेक्शन तो है, लेकिन सिर्फ जेनेटिक्स का ही सब कुछ नहीं है। हमें यह बात जानना चाहिए, एपिजेनेटिक्स का भी साइंस है। हम जीन के एक्सप्रेशन को, जीन क्या है, डीएनए का सीक्वेंस है जो एक पार्टिकुलर प्रोटीन बनाता है, है ना। तो अब जीन प्रोटीन किस कंडीशन में बनाता है, उस कंडीशन को अगर हम चेंज कर लें तो जीन अगर है भी तो भी बीमारी नहीं आएगी। तो जेनेटिक डिजीज को भी हम काफ़ी हद तक 90% जेनेटिक डिजीज को हम कंट्रोल कर सकते हैं बाय चेंजिंग एपिजेनेटिकल फैक्ट्स। यानी कि किस तरह के हम माहौल में रहते हैं, हमारा सोने का है क्या तरीका है, स्ट्रेस, एपिजेनेटिक्स के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं। एपिजेनेटिक्स को समझ कर करेंगे तो फिर हेरिडिटरी कंडीशन या जेनेटिक कंडीशन सोचकर घबराने की जरूरत नहीं है।
सर, जैसा कि अभी आपने एक टर्म बोला एपिजेनेटिक्स, इसको थोड़ा समझाइए।
एपिजेनेटिक्स नॉर्मली है कि जीन्स अपना काम करता है, कोडिंग करता है तो प्रोटीन बनाता है। अब कोई पार्टिकुलर जीन जो प्रोटीन बना रहा है, उस एक्सप्रेशन ऑफ जीन को हम जीन को छेड़े बिना, जीन को है लेकिन हम जीन के, अब जीन किसी फेवरेबल माध्यम में ही तो प्रोटीन बना पाएगा। अगर हम माध्यम को बदल दें, अगर हम एनवायरनमेंट को बदल दें, तो जीन जो है वो अपना काम नहीं कर पाएगा। अगर स्ट्रेसफुल सिचुएशन होती है, जैसे कॉन्ट्रास्टिंग जो एक्सपीरियंस है, एक तो स्ट्रेस है और एक पीसफुल एनवायरनमेंट है। स्ट्रेस में अधिक संभावना है कि अल्जाइमर वाले जीन अपना काम करेंगे। अगर एनवायरनमेंट पीसफुल है, अगर माइंड पीसफुल है, तो संभावना कम है कि वो अपना बीमारी पैदा करने वाले एमाइलॉइड प्लेक और जो दूसरे हैं उसको वो बना पाएंगे। तो हम इन्वायरमेंट को बदल देते हैं, जीन वही रहता है लेकिन हम इन्वायरमेंट को बदल देते हैं। तो इसको एक एग्जांपल से मैं ऐसा भी समझाता हूँ कि बारूद है, बारूद है, बम है, वो फट सकता है। अगर बारूद को या बम को पानी में डाल दिया जाए तो बम बम ही रहेगा, लेकिन अब वो फट नहीं सकता, है ना। तो जीन जीन ही रहेगा। वैसे सभी लोगों में जीन की बात नहीं है, कुछ लोगों में है। जिनमें जीन है भी, उस जीन के एक्सप्रेशन को हम चेंज कर सकते हैं बाय चेंजिंग द एनवायरनमेंट. अगर हम मन को बदल दें, अगर हम मन किस तरह से सोचता है, मन हैप्पी है कि स्ट्रेस में है, पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, नींद कैसी है, डाइट कैसा है, जो न्यूट्रिशन हम ले रहे हैं भोजन के माध्यम से, उनमें क्या-क्या फैक्टर्स हैं, अगर उन हम उनको बदल देते हैं तो एपिजेनेटिक्स के माध्यम से हम जीन के एक्सप्रेशन को बदला जा सकता है। 90%, 95% जेनेटिक डिजीज को भी एपिजेनेटिक्स से मैनेज किया जा सकता है। जेनेटिक डिजीज से घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है।
सर, तो आपसे समझना ही चाहूँगी कि ये जो अल्जाइमर के पेशेंट्स होते हैं, हमारे घर में यदि कोई अल्जाइमर का पेशेंट है तो उसका ख्याल कैसे रखें, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है इस टाइम पर हमारी, क्योंकि वो बहुत चीज़ें भूलने लगते हैं, तो वो उनका ध्यान किस तरह से रखें?
देखिए, मैं जो हमें करना चाहिए इसको मैं दो कैटेगरी में बांट के समझाना चाहूँगा। पहला प्रिवेंशन और दूसरा मैनेजमेंट। प्रिवेंशन यानी कि अगर कोई सीनियर सिटीजन के एज में पहुँच रहे हैं जिसमें डिमेंशिया की होती है, तो क्या-क्या करें कि उनके जीवन में ये आए ही ना, और जब एक बार आ गया है तब क्या करना है। तो जो प्रिवेंशन के लिए करना है वो तो करना ही होगा, उसको ज़्यादा इंटेंसिटी से करना होगा और साथ में कुछ और चीज़ें भी ऐड ऑन हो सकती हैं। तो प्रिवेंशन में हम पहले आते हैं। तो हमने देखा है कि इन्फ्लामेशन और स्ट्रेस का रोल है। अगर हम स्ट्रेस को कम करते हैं जो कि माइंड लेवल पे होता है, और इन्फ्लामेशन को कम करते हैं जो हमारी बॉडी के लेवल पे, सेल के लेवल पे है, टिश्यू के लेवल पे है, तो वो भी एक तरह का स्ट्रेस ही है। सेल के लेवल का स्ट्रेस यानी कि इन्फ्लामेशन। तो स्ट्रेस को और इन्फ्लामेशन को हमें चेक करने की ज़रूरत है। तो हम ये देखें अपने लाइफ में, क्या लाइफ में स्ट्रेस है, जिन चीज़ों से स्ट्रेस होता है उनसे हम बच के रहें, स्ट्रेस वाली चीज़ों को हम इग्नोर करें। अब कोई परिवार में काम है, अब अगर चार सदस्य हैं, पांच सदस्य हैं, अब किसी पार्टिकुलर व्यक्ति को किसी चीज़ से स्ट्रेस होता है तो दूसरा व्यक्ति उस काम को हैंडल कर सकता है, है ना। तो यहाँ पर परिवार का एक एक हेल्दी फैमिली में यही डिवीजन ऑफ वर्क होता है कि कौन किस काम को करने के लिए अधिक सुटेबल है, वो हैप्पीली उस काम को कर ले। तो यहाँ पर ना एक अच्छी फैमिली होती है तो ये म्यूचुअल रिस्पेक्ट और कोऑपरेशन से चीज़ें मैनेज हो जाती हैं। हर एक व्यक्ति हर एक काम नहीं कर सकता। अब जैसे मैं वो अमिताभ बच्चन की वो मूवी है कि एक पर्सन ब्लाइंड है लेकिन वो ड्राइव कर सकता है। जिस व्यक्ति को जिसकी आंखें हैं उसके पैर में चोट लगी है तो वो गाइड कर रहा है, तो दोनों एक दूसरे को हेल्प करते हैं तो आराम से बाइक चला लेते हैं और अपने को सेव कर लेते हैं। तो हमें ये समझने की ज़रूरत है एक एक परिवार में या एक ग्रुप में किस व्यक्ति का क्या टैलेंट है, क्या स्किल है, उसको उस के अनुसार चीज़ों में जाना चाहिए। स्ट्रेस को हमें अवॉइड करना चाहिए। दूसरा, स्ट्रेस को अवॉइड करने के लिए हमें अपने लाइफ में ध्यान और योगा को अपनाना चाहिए।
ध्यान और योगा में हम आसन, प्राणायाम, योग निद्रा, इन सभी का जितना हम पालन करते हैं उतना हम स्ट्रेस से अपने आप को दूर रख सकते हैं। फिर वॉकिंग है, नेचर में जाना है। जब हम पेड़ पौधों के पास जाते हैं तो हमारा मन यूँ ही शांत हो जाता है, स्ट्रेस रह ही नहीं सकता। स्ट्रेस को हमें अधिक महत्व देने की ज़रूरत है। अगर आपकी लाइफ में स्ट्रेस है तो इसको लाइटली मत लें। क्या करते हैं लोग, स्ट्रेस को भुलाने के लिए अल्कोहल का या किसी ऐसे दूसरी चीज़ों का सहारा लेते हैं जिससे वो कुछ देर के लिए भूल जाए। देखिए, कुछ देर का भूलना ही तो सॉल्यूशन नहीं है। हम अपने माइंड को किस तरह से ऐसा बना लें कि स्ट्रेस को, स्ट्रेसफुल सिचुएशन को हम बेहतर हैंडल कर सकें, तो इसके लिए आपको योग का सहारा लेना चाहिए। स्ट्रेस फैक्टर को कम करते हुए हमें दूसरा फैक्टर है हमारी नींद। अगर हम अपनी नींद को कम रखते हैं तो ये बॉडी लेवल पे स्ट्रेस बनता है। सात से आठ घंटे की नींद जरूरी है हर एक पर्सन को। या अगर हम घड़ी का आवर्स काउंट ना करें तो हमें अपने स्लीप का रूटीन फिक्स रखने की ज़रूरत है कि रात में दस बजे सो जाना है तो सो जाना है, एक फिक्स रूटीन होना चाहिए। सुबह में बिना अलार्म के जगना चाहिए। अलार्म अगर हम यूज करते हैं तो हमारे ब्रेन को हैमरिंग होती है और जगना पड़ता है। अभी शरीर की नींद पूरी नहीं हुई, लेकिन अब आप चूंकि अलार्म बजा है इसलिए आप अपने आप को जगा रहे हैं। जब आपकी नींद स्वाभाविक रूप से पूरी हो जाती है तब आप उठ जाएं। उठकर आप प्राणायाम करें, ध्यान करें या वॉकिंग करने पर जाएं। घड़ी देखकर सोना और घड़ी देखकर जगना, ये आदत हमें छोड़ें। जब रात में नींद आती है उस समय सो जाएं और सोने का जो टाइम है वो ज़्यादा फ्लक्चुएट ना करें, एक फिक्स रूटीन रखें कि हाँ इतने बजे के आसपास मुझे नींद आती लगती है और मैं फिर मैं सो जाता हूँ। जब नींद आने लगती है उसके बाद अपने आप को जगाए नहीं रखना चाहिए। अगर हम जगा के रख रहे हैं, ज़बरदस्ती काम कर रहे हैं, तो फिर हमारी बॉडी में इंटरनली स्ट्रेस तो बिल्डअप होता ही जाएगा। वैसे केमिकल, अब सोने, शरीर सोने की तैयारी कर रहा है तो वैसे हार्मोन रिलीज करेगा जो पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम एक्टिव होता है कि अब सोने का समय है तो बॉडी को डाइजेशन करना है, एनाबॉलिज्म प्रोसेस करना है, लेकिन आप जाग रहे हैं तो अब वो हार्मोन, वो केमिकल तो काम नहीं कर पाएगा, तो बॉडी इंटरनली कंफ्यूज होता है, उसको डिस्टर्बेंस होती है। आपको लगता है कि आपने काम किया लेकिन वो काम प्रॉपर होता नहीं है। अपनी नींद का सम्मान करें, अपनी नींद को डिस्टर्ब ना करें।
सही टाइम पर सोएं, बिना अलार्म का जगह। और नींद को अच्छा बनाने के लिए एक और तरीका भी है कि सोने से पहले हम 10 मिनट के लिए meditation में बैठें, 10 मिनट के लिए या 15 मिनट के लिए। सोने से पहले अगर हम meditation में बैठते हैं, और यहाँ पर हम ब्रेथ meditation मैं रिकमेंड करूँगा, ब्रेथ meditation से बहुत आसानी से हम ध्यान में चले जाते हैं। तो नींद हमारी गहरी करने की ज़रूरत है, स्ट्रेस को कम करने की ज़रूरत है, नींद को गहरी करने की ज़रूरत है, और बॉडी में फैट नहीं होना चाहिए। जो इंसुलिन रेसिस्टेंस के बारे में हमने देखा, इंसुलिन रेसिस्टेंस की वजह से कुछ रिसर्चर अल्जाइमर को टाइप थ्री डायबिटीज़ कहते हैं। इंटरेस्टिंग बात है, वैसे ये बहुत यूनिवर्सल कंसेप्ट नहीं है, सभी पूरी मेडिकल कम्युनिटी इस बात को भी नहीं मान रही है, लेकिन चूंकि ओवरलैपिंग इतना ज़्यादा ज़्यादा है इंसुलिन रेसिस्टेंस का, इंसुलिन काम नहीं कर रहा, इंसुलिन अपनी एबिलिटी को खोता जा रहा है, और जो कि इन्फ्लामेशन की वजह से हो रहा है। तो जैसा डायबिटीज के केयर करने में प्रिकॉशन रखना होता है लाइफस्टाइल का, और डायबिटीज पर बहुत चर्चा हो रही है, वैसा ही अल्जाइमर में हमें लाइफस्टाइल की केयर करने की ज़रूरत है, और इंसुलिन रेसिस्टेंस बॉडी में डेवलप ना हो। और इंसुलिन रेसिस्टेंस डेवलप होने में इन्फ्लामेशन के अलावा दूसरा फैक्टर होता है हमारी बॉडी में फैट का एक्यूमुलेशन। अपने वेट को नॉर्मल रखें। अगर वेट ज़्यादा है, अगर बॉडी में फैट है, तो ये इंसुलिन रेसिस्टेंस बॉडी में आ जाएगा, इसकी संभावना को बढ़ा देता है। एक्स्ट्रा वेट है तो एक्सरसाइज करें या अपने डाइट को कम करें, फास्टिंग शुरू करें। फास्टिंग बहुत अच्छा है अल्जाइमर के प्रिवेंशन के लिए और यहाँ तक कि ट्रीटमेंट के लिए भी। जो भी प्रिवेंशन में हम बातें कर रहे हैं ये सभी मैनेजमेंट में, ट्रीटमेंट में भी काम आता है। Fasting is very good practice. और अगर प्रॉपर फास्ट हम 24 घंटे का फास्ट अगर नहीं कर सकते तो हम इंटरमिटेंट फास्टिंग कर सकते हैं, 14 से 16 घंटे का उपवास।
सर, लेकिन अल्जाइमर से फास्टिंग का क्या कनेक्शन है?
क्योंकि यहाँ पे कनेक्शन इंसुलिन रेसिस्टेंस की वजह से आ रहा है। ब्रेन में, हमारे ब्रेन के जो सेल्स हैं, ब्रेन के सेल्स को भी ग्लूकोज चाहिए, ग्लूकोज पूरी बॉडी को चाहिए और ब्रेन को सबसे ज़्यादा चाहिए। हम जितना हम जितना भी भोजन लेते हैं, बेसिक हम ट्वेंटी परसेंट, जो कि ब्रेन छोटा सा है पूरी बॉडी के वेट के हिसाब से, लेकिन फिर भी बॉडी को ट्वेंटी परसेंट जितना हम लेते हैं ना ग्लूकोज, ट्वेंटी परसेंट ब्रेन अकेला कंज्यूम कर जाता है। ये ब्रेन को फंक्शन ज़्यादा है, उसकी उसकी नीड ज़्यादा है। तो अगर इंसुलिन रेसिस्टेंस हुआ तो फिर वो ब्रेन ग्लूकोज को अपटेक नहीं कर पाता, तो फिर इंटरनली साइनेप्टिक कनेक्शन डिस्टर्ब होंगे, एमोलॉइड प्लेक बनेगा।
मेमोरी डिस्टर्ब होने लग जाएगी। तो इंसुलिन अच्छा काम करने के लिए हमें फास्टिंग करना है। फास्टिंग करेंगे तो हमारी बॉडी में एक्स्ट्रा फैट जो होगा वो डिजॉल्व होना शुरू होगा और इंसुलिन अपना काम बेहतर कर पाएगा। ये फैट एक बड़ा फैक्टर है हमारी बॉडी में, वेट का ज़्यादा होना, हमारी बॉडी में फैट का होना, जो इंसुलिन को काम ठीक से नहीं करने देता। नॉर्मल अगर हम वेट रखते हैं तो डायबिटीज़ काफ़ी हद तक बहुत लोगों का कंट्रोल हो जाता है। टाइप टू वाला डायबिटीज़ तो ज़रूर कंट्रोल होता है वेट अगर नॉर्मल रखते हैं तो। वेट ज़्यादा होना एक बहुत बड़ा अभिशाप है। अब डायबिटीज़ के लिए या अल्जाइमर के लिए हम कंसर्न हो रहे हैं, लेकिन एक्स्ट्रा वेट के लिए कंसर्न नहीं हो रहे हैं, ये डिमेरिट है। हमें ये सीखने की ज़रूरत है। जितना हम डायबिटीज़ के लिए कंसर्न है, जितना हम अल्जाइमर के लिए कंसर्न है, उतना ही हमें कंसर्न होना है नॉर्मल वेट रखने के लिए। ओबेसिटी अपने आप में बीमारी नहीं है, लेकिन ये कई बीमारियों को न्योता दे रही है, है ना। तो फैट को कम करना ज़रूरी है, वेट को नॉर्मल करना ज़रूरी है। इसके लिए एक्सरसाइज भी बहुत अच्छा है। अगर हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारे भीतर इंडोर्फिन हार्मोन रिलीज होता है, हम खुश रहते हैं। स्ट्रेस का एंटीडॉट है एक्सरसाइज। बहुत लोग ऐसा पाते हैं कि अगर अगर वो सुबह में वॉकिंग कर लें या योगा कर लें तो वो ज़्यादा फ्रेश रहते हैं, वो ज़्यादा स्ट्रेस से फ्री रहते हैं, है ना। अगर ऑफिस से काम करके आए, कुछ लोग शाम में एक्सरसाइज करना पसंद करते हैं, वो भी ठीक है। अगर टाइम अलाउ करता है तो दिन के ऑफिस के काम के बाद फिर शाम में आप रनिंग कर लें या स्विमिंग कर लें। समर के टाइम में स्विमिंग की जा सकती है, रनिंग की जा सकती है, साइकिलिंग की जा सकती है। कुछ लोग स्पोर्ट्स खेलते हैं, अगर वैसी फैसिलिटी है तो स्पोर्ट्स खेल सकते हैं। पर कोई भी आपको मूवमेंट वाली activity properly thirty minute to forty minute, कुछ कहीं पे सिक्सटी मिनट भी आता है, उतना करना चाहिए, तो आप उससे भी खुश रहेंगे, है ना। तो स्ट्रेस फैक्टर को अगर हम कम करते जाएं तो प्रिवेंशन हो जाता है। प्रिवेंशन में हम अब डाइट को भी देख लेते हैं ना। जो हमारा भोजन है यह भी तो डिसाइड करता है। जो भोजन में हमें सबसे अधिक महत्वपूर्ण बात देखनी है वो है फाइबर। जो भी हम फूड ले रहे हैं, अगर प्रोसेस्ड फूड है या एनिमल से आया है फूड वो, तो उसमें फाइबर नहीं होते। एनिमल फूड में और प्रोसेस्ड फूड में फाइबर नहीं है। फाइबर चाहिए। फाइबर अगर हमारी बॉडी में आते हैं फूड में, तो फिर हमारी बॉडी में माइक्रोबायोम अच्छे रहते हैं, और माइक्रोबायोम अच्छे रहते हैं तो फिर इंसुलिन रेसिस्टेंस डेवलप नहीं होगा। तो हाई फाइबर डाइट लेने की ज़रूरत है, और हाई फाइबर डाइट लेने के लिए तीन साधन हैं, फल, सब्जियां और मिलेट्स। खासकर जो इन्फ्लामेशन है, इन्फ्लामेशन में भी यह डॉट कनेक्ट हो रहा है कि जो फल है, फल हमारी बॉडी में कूलनेस लाता है। इन्फ्लामेशन है तो इन्फ्लामेशन एक तरह का हीट है, तो अगर हम फल खाते हैं, अगर हम कच्ची सब्जियां खाते हैं तो इन्फ्लामेशन को ये हील कर ही देगा। बॉडी में कहीं भी इन्फ्लामेशन हो, फल और सब्जियां बहुत फ़ायदा करती हैं। इन्फ्लामेशन नहीं रह सकता और इन्फ्लामेशन नहीं रहेगा तो फिर इंसुलिन रेसिस्टेंस नहीं रहेगा। इंसुलिन के लिए हम सेंसिटिव हो जाएंगे, हमारे सेल्स जो है वो सेंसिटिव हो जाएंगे, अच्छा काम करेंगे और अच्छा इंसुलिन अच्छा काम करेंगे तो ग्लूकोज का अच्छा अपटेक होगा, सब जगह पे सिस्टम ठीक चलता रहेगा।
सर मैं आपको यहाँ पर रोकना चाहूँगी, लेकिन कुछ एक्सरसाइजेस होती हैं जैसे कि ताड़ासन या सन गेजिंग जिसे बोलते हैं, सुपर ब्रेन जिसे बोलते हैं, तो इनके बारे में और समझना चाहूँगी आप आपसे कि इन चीज़ों को हम लाइफ अपने लाइफस्टाइल में कंटिन्यू करके किस तरह से अल्जाइमर जैसी परेशानी से छुटकारा पा सकते हैं।
जब मैं मैंने बात किया ये प्रिवेंशन के लिए, हमें स्ट्रेस कम करना है, हमें नींद अच्छी रखना है, हमें हाई फाइबर डाइट लेना है। अब ये आ, हमारे जीवन में अल्जाइमर नहीं आए, लेकिन अगर आ गया है तब हम किन का किस किस तरह से इनको हम ठीक कर सकते हैं। मतलब प्रॉपरली ठीक करना वर्ड अच्छा नहीं होगा, हम कितना बेहतर मैनेज कर मैनेज कर सकते हैं, क्वालिटी ऑफ लाइफ को कैसे इन्हांस कर सकते हैं। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। कीर्तन क्रिया meditation है, सन गेजिंग है, सुपर ब्रेन योगा है, ब्रेन गेम्स है। मैं सबकी बारी बारी से बात करता हूँ। देखिए
सर, हाँ, मैं आपसे सुनना चाहूँगी, जैसे आपने बोला कि कीर्तन क्रिया meditation, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा टर्म सुनाई दिया, आप इसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
देखिए डॉक्टर धर्म सिंह खालसा एक हैं, उन्होंने अल्जाइमर पे कई सालों से वो रिसर्च कर रहे हैं और उन्होंने पाया कि ये जो कीर्तन क्रिया meditation जो सिखिज्म में सा ता ना म, ये उनका जो मूल मंत्र है, इस पर उन्होंने meditation उस परंपरा में किए जाते हैं। उस पर उन्होंने किया कि अगर हम इसको ये पंद्रह मिनट, बारह मिनट से पंद्रह मिनट पर रिसर्च जो है तब वो थोड़ी देर के लिए भी होता है। एट वीक के लिए कीर्तन क्रिया meditation कराया गया। तो जिन लोगों ने कीर्तन क्रिया meditation किया उनका कॉग्निटिव फंक्शन कैसा था, तो पाया गया कि अल्जाइमर में कॉग्निटिव फंक्शन यानी कि मेमोरी, रीजनिंग ये कम हो रही है। तो ये कॉग्निटिव फंक्शन को तो बहुत अच्छा इसने रिस्टोर किया है। तो प्रिवेंशन में और रिवर्सल में दोनों में ये कीर्तन क्रिया meditation बहुत हेल्पफुल है। इस पर दर्जनों रिसर्च हो चुके हैं। तो कीर्तन क्रिया meditation में देखिए बेसिकली क्या है, एक सूदिंग मंत्रा है जिससे कि आपका स्ट्रेस फैक्टर कम होगा, आपके साथ जॉय बढ़ेगा और ये एक सीक्वेंस में है, ये टेम्पो इसका कम होता है और फिर बढ़ता है। तो हम ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं साउंड के प्रति भी, और साथ ही इसमें फिंगर मूवमेंट है। सा त नाम सा त नाम, ऐसा दो दो मिनट का तीन फेज होता है, डिसेंडिंग टेम्पो में और फिर असेंडिंग टेम्पो में। म्यूजिक की आवाज़ कम होती जाती है और आपको बोलना है सुनना है और फिर मन में बोलना है। तो ये जो फिंगर मूवमेंट जो कर रहे हैं, सुजोक में फिंगर का जो टिप होता है वो हमारे ब्रेन से जुड़ा होता है। तो जब टच ग्रेजुअली हो रहा है तो ये एक तरह से हमारा ब्रेन को स्टिमुलेट किया जा रहा है। सुजोक और एक्यूप्रेशर की जो हम यहाँ पर अभी मैं अगले अगला पॉइंट पे आने वाला हूँ कि हम कौन से एक्यूप्रेशर पॉइंट कर सकते हैं। एक्यूप्रेशर पॉइंट भी यहाँ पे बहुत इफेक्टिव है। तो ये कीर्तन क्रिया meditation से भी हम चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। सुजोक और एक्यूप्रेशर पॉइंट में ये जो टिप हो गया, हर एक फिंगर का टिप, हाथ की उंगलियां भी और पैर की उंगलियां भी, सभी उंगलियों के टिप्स को अगर हम दबाते रहें तो इससे हमारा ब्रेन जो है वहाँ पे ब्लड सप्लाई अच्छा रहेगा और वो एक्टिव रहेंगे। ये बहुत जनरल की बात हुई। टिप्स ऑफ फिंगर के दबाने के अलावा एक एक्यूप्रेशर पॉइंट है एन डी थ्री, ये इलेक्ट्रो एक्यूप्रेशर इलेक्ट्रो एक्यूपंक्चर के अंदर आता है, डॉक्टर वॉल जर्मनी की हुए उन्होंने इन्वेंट किया था। इस N D three acupressure point को जो हमारे इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर के बीच में है, इसको हमें स्टिमुलेट करना है, मसाज करना है। इसे हम दो मिनट के लिए दिन में पाँच बार मसाज करेंगे और मसाज करने के बाद दो मिनट के मसाज के बाद लाल रंग के कलर को यहाँ पे लगा देंगे छः घंटे के लिए। जब N D three acupressure point को मसाज करते हैं, लाल रंग लगाते हैं, तो हमारे ब्रेन में यांग ची बढ़ती है, उसका फंक्शन बढ़ता है। N D three acupressure point को दोनों हाथों में करना है। N D three acupressure point के अलावा T W three triple warmer three, जो कि हमारी छोटी उंगली और रिंग फिंगर के बीच के स्पेस में आएगा, इस पॉइंट पे भी काम कर सकते हैं। N D three is the main point. N D three acupressure point को मसाज करके और वहाँ पे लाल रंग लगाकर बहुत अच्छे इसी बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। कई लोगों में इस इस पर प्रयोग किए गए हैं और उनकी जो मेमोरी घट रही होती है वो रुक जाती है और बहुतों के लिए तो रिवर्स भी होती है। तो हम एक्यूप्रेशर पॉइंट का यूज कर सकते हैं। कीर्तन क्रिया meditation हमने देख लिया है। इसके अलावा super brain yoga, super brain yoga भी एक भारत की ही चीज़ है जो काफ़ी रिसर्च इस पर हो चुके, जिसमें हम अपने दोनों कानों के ईयर लोब्स को, हमारे कान में जो ईयर लोब्स हैं ये हमारे सिर से जुड़े हुए हैं, तो जब हम इसका मसाज करते हैं तो ये भी हमारे हेड को स्टिमुलेट करता है। तो अपने हाथों को क्रॉस करके स्टिमुलेट किया जाता है। अगर वो नहीं कर सकते हैं तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। वैसे सुपर ब्रेन योगा में तो हम खड़े होते हैं और बैठते हैं, उठक बैठक जैसा, वो भी किया जाता है। टंग को रोल करके टच करके करते हैं। लेकिन अगर प्योर सुपर ब्रेन योगा को ना कर सकें तो हम अपने ईयर लोब को मसाज भी कर लेते हैं ना, तो इससे भी हमारे ब्रेन का स्टिमुलस उसको बढ़ने लग जाएगा। बेसिकली बात समझनी है कि ब्रेन में हमें ब्लड सप्लाई को बढ़ाना है।
हेल्दी रूप में, पंप करके नहीं, वो हेल्दी रूप में वहाँ पे प्रॉपर हो तो मसाज जो है ब्रेन कॉरेस्पॉन्डेंस, ब्रेन मेरिडियन और ब्रेन के जो भी कॉरेस्पॉन्ड हैं, तो ईयर लोब को मसाज करना ये एक बहुत हेल्पफुल मेथड है। कीर्तन क्रिया meditation, N D three acupressure point, ear lobe massage, super brain yoga के अलावा एक और बहुत अच्छा तरीका है सन गेजिंग। सूर्य की किरणों में बहुत प्राण ऊर्जा होती है। पूरी पृथ्वी पर जो फोटोसिंथेसिस हो रहा है, हम जो भी अनाज ग्रहण करते हैं उसमें, फल में, सब्जियों में, मिलेट्स में एनर्जी किसकी है? सूरज की ही तो काफ़ी हद तक है, सूरज की है और पृथ्वी की भी है। तो सूरज की एनर्जी को हम डायरेक्ट लेने के लिए भी अपने आप को ट्रेन कर सकते हैं, धीरे धीरे ही सही, लेकिन उससे प्रभाव आने लगता है। तो हर एक 50 प्लस पर्सन को सनलाइट में जाना चाहिए 15 मिनट के लिए, सप्ताह में 3 दिन से 5 दिन, हर दिन जाने की जरूरत भी नहीं है। अगर 3 दिन भी अगर रेगुलर हम लाइव जाते हैं तो ये बहुत हेल्प करेगा। और जिनकी मेमोरी डिक्लाइन होनी शुरू हो गई, जिनको अल्जाइमर हो गया, उनके लिए तो ये बहुत फ़ायदा करेगा। उनको रोज जाना है आधे घंटे के लिए। कितने देर के लिए हम जाएं वो इंटेंसिटी निर्भर करेगी कि हम प्रिवेंशन अभी हमारा अप्रोच है या हमें अभी ट्रीटमेंट करना है। अगर ट्रीटमेंट करना है फिर तो रोज जाना है, आधे घंटे के लिए जाना है। तो एक है कि हम सूर्य के सामने जाकर सिर्फ बैठ सकते हैं, सूर्य की किरणों को अपने ऊपर ले सकते हैं, प्लेन रूप से लेना। इसमें हम सूर्य के प्रति मैत्री प्रार्थना कर सकते हैं। मैत्री प्रार्थना का मतलब कि आप सूर्य को, को प्रणाम करें और धन्यवाद प्रेयर दें। देखिए प्रेयर, बहुत लोग प्रेयर करते हैं, सबसे हाईएस्ट प्रेयर है प्रेयर ऑफ ग्रेटिट्यूड, धन्यवाद देना। जब हम धन्यवाद देते हैं तो ये सबसे अच्छा प्रेयर है। सूर्य को वो हर दिन प्रकाश दे रहा है, ऊर्जा दे रहा है, उसके लिए हम धन्यवाद दें। और धन्यवाद देते हुए हम उससे, सूर्य से ये प्रार्थना करें कि सूर्य की किरणें मेरे शरीर में आए, मेरे ब्रेन में आए, मेरी आंखों में आए और इनका हेल्थ इंप्रूव हो, ये बेहतर काम करे। तो जब हम ये मैत्री प्रार्थना करते हैं तो सूर्य की किरणें जो पहले भी काम करती, अब वो और ज़्यादा काम करेंगी। सूर्य की मैत्री प्रार्थना के साथ हम सन गेजिंग का भी प्रयोग कर सकते हैं। सन गेजिंग के प्रयोग में सूर्य को खुली आंखों से देखना होता है और सूर्य के थोड़ा सा भी आप ऊपर भी देख सकते हैं। जब हम सूर्य के थोड़ा सा ऊपर देखेंगे तो हमारी आई रोल करेगी और जो व्हाइट कंजक्टाइवा है वो सामने आ जाएगा। तो व्हाइट कंजक्टाइवा जब सामने आ जाए तो जो यूवी रेज का अप्रहेंशन कुछ लोगों में होता है, वैसे यूवी रेज से जितना नुकसान होने की बात हो रही है उससे ज़्यादा फ़ायदा यहाँ पर है कि सूर्य की प्राण ऊर्जा से हमारा कॉग्निटिव फंक्शन इम्प्रूव होगा। लेकिन फिर भी प्रिकॉशन लेने के लिए आप सूर्य के ऊपर देख सकते हैं और टाइम का ध्यान रख सकते हैं, सूर्योदय के दो घंटे के भीतर या शाम में सूर्यास्त से एक घंटे पहले इस समय में जा सकते हैं। लेकिन जिनके भीतर यूवी रेज का फियर नहीं है वो किसी भी समय जाकर कर सकते हैं। बहुत लोग ऐसा भी करते हैं कि पेड़ के झुरमुट से जब पत्तों के बीच में से सूर्य की किरणें आ रही हैं उसमें आप सन गेजिंग करें तो प्रकृति पेड़ की पत्तियों से जब छन कर किरणें आ रही हैं तो वो वो भी एक तरह से प्रोटेक्टिव लेयर हो जाता है। सूर्य की प्रकाश किरणों से हम अपने आप की हीलिंग कर सकते हैं, अपने ब्रेन को एक्टिव रख सकते हैं। अगर आप सूर्य प्रकाश में रहना शुरू करेंगे तो आप पाएंगे कि आप कितने एक्टिव रहते हैं, तरोताज़ा रहते हैं। आपका ब्रेन हेल्थ और ओवरऑल हेल्थ भी बहुत अच्छा रहेगा। अल्जाइमर के अलावा भी बहुत सारे सीनियर सिटीजन को फ्रोजन शोल्डर की तकलीफ होती है, कभी-कभी बैक पेन होता है। सूर्य किरणों में जाएंगे फ्रोजन शोल्डर नहीं हो सकता, बैक पेन नहीं हो सकता। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है। जो यांग ची है सूर्य सूर्य की ऊर्जा में, वो जब हमें मिलता है ना तो हम बहुत सारे रोग से बच सकते हैं। तो सन गेजिंग करना शुरू करें। इसके अलावा थोड़ा ब्रेन गेम्स जिनमें ब्रेन को एक्टिव होना पड़ता है, जैसे सिंपल, सबसे सिंपल ब्रेन गेम है चेस या सुडोकू, इसको खेलें, इसको करें। और भी ब्रेन को स्टिमुलेट करने के लिए बहुत सारे गेम्स हो सकते हैं, उन ब्रेन गेम्स को हम खेल सकते हैं। हम म्यूजिक और डांस का सहारा ले सकते हैं। म्यूजिक थेरेपी और डांस थेरेपी यह भी बहुत पावरफुल है अल्जाइमर को हील करने में। इन सभी का उपयोग करें और अल्जाइमर से अपने आप को बचा कर रखें।
सर बहुत बहुत धन्यवाद। आज के स्पेशल शो में अल्जाइमर डे पर आज हम चर्चा हमने चर्चा की अल्जाइमर पर और आपने बहुत सुंदर ज्ञान दिया। मुझे लगता है कि ये जो सभी जानकारी आपने दी है, इन्फॉर्मेशन आपने हमारे साथ शेयर की है, इससे हमें, हमारे दर्शकों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इसी के साथ सर आज के इस एपिसोड में आपसे विदा लेती हूँ, लेकिन आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना कीमती समय हमें दिया और हमारे व्यूअर्स के लिए इतनी इन्फॉर्मेशन, इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर की। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, आज के अल्जाइमर डे स्पेशल में बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात किसी और स्पेशल डे के प्रोग्राम के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए आज्ञा। आप देखते रहिए PMC Hindi चैनल। नमस्कार।